नमस्कार, महासंग्राम में आपका स्वागत है। मेरे साथ इस समय मध्य प्रदेश के दो वरिष्ठ पत्रकार, खरी news के विनय द्विवेदी और इनसाइड टीवी के राजेश भाटिया साथ में हैं। हम चुनावी चर्चा शुरू करेंगे। राजेश, जो सिनारियो क्या लगता है मध्य प्रदेश में कि ऊंट किस करवट बैठेगा?
मध्य प्रदेश में जो चुनावी बिसात है वो लगभग बराबर की टक्कर दोनों पार्टीज में चल रही है और दोनों एक दूसरे पर ताबड़तोड़ हमले कर रहे हैं। जहां बीजेपी एक और राम मंदिर के मुद्दे को लेकर हमलावर है, वहीं कांग्रेस जो बुनियादी मुद्दे हैं उनको उठाकर जनता के बीच जाना चाहती है।
बुनियादी मुद्दों को उठा के जनता के बीच कांग्रेस जाने का प्रयास कर रही है, लेकिन मुझे लगता है कि बुनियादी मुद्दों की चर्चा होती है सिर्फ चुनाव के समय, उसके बाद सब भूल जाते हैं।
बिल्कुल सही बात है। ये चुनावी चकल्लस जब तक है तब तक जो है बेरोजगारी है, तब तक किसानों के सवाल हैं, तब तक महिला अपराध का सवाल है। लेकिन जैसे ही चुनाव रिजल्ट आ जाएंगे, सरकार बन जाएगी, उसके बाद फिर राजनीति शुरू होगी जो अपने पोर्टफोलियो के लिए होगी, पावर के लिए होगी, पावर शेयरिंग के लिए होगी, इन मुद्दों के लिए नहीं होगी।
एक बड़ा सवाल यह है कि दोनों पार्टियों में मुख्यमंत्री का चेहरा बड़ा अहम होता है। कांग्रेस ने kamalnath को सामने कर रखा है, बीजेपी के पास शिवराज सिंह जैसा चेहरा है, सबसे पॉपुलर आदमी है, उसके बावजूद कई सारे मुख्यमंत्री छोड़ दिए गए हैं।
बिल्कुल, तो बीजेपी की स्ट्रेटजी है, मध्य एमपी के मन में मोदी जब लेके चल रहे हैं तो सवाल ये है कि मोदी तो chifeminister बनेंगे नहीं, chifeminister तो मध्य प्रदेश का ही कोई व्यक्ति बनेगा। लेकिन एक चीज तय हो गई कि शिवराज जी मुख्यमंत्री अगले जो है बीजेपी नहीं बनाएगी। वो अलग बात है कि अंक गणित जैसे अभी तक 2020 के बाद से उनके पक्ष में था, वो अगर आ जाएगा तो एक अलग तस्वीर होगी।
अलग तस्वीर होगी। मुझे कई बार ऐसा लगता है कि शिवराज सिंह जो हैं, अगर सरकार में आते हैं, सत्ता में आती है बीजेपी, तो इनको फिर एक मौका दे दिया जाएगा और लोकसभा चुनाव तक इनको खींचा जा सकता है। आपको क्या लगता है राजेश कि वापस शिवराज सिंह जितनी मेहनत कर रहे हैं उनको मुख्यमंत्री बनाया जाना चाहिए अगर बीजेपी की सत्ता आती है तो?
देखिए, बनाया जाना चाहिए या बनेंगे, ये दोनों अलग अलग विषय हैं। और मेरे हिसाब से अगर क्लियर मेजॉरिटी आती है, 130 140 के आसपास बीजेपी टच करती है, तो शिवराज बेदाग चेहरा होंगे और मुख्यमंत्री होंगे।
आपको संशय लग रहा है?
अब मैं नहीं मानता, इसलिए क्योंकि पूरा कैंपेन जो है शिवराज के चेहरे को पीछे रख के जो है बीजेपी कर रही है, इसलिए मुझे ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा।
मोदी के मन में मध्य प्रदेश है, लेकिन मध्य प्रदेश के मन में क्या है, ये सवाल जो है सवाल ही बना रहेगा चुनाव तक। मूलभूत मुद्दों की चर्चा की, विनय ने कहा कि ये सब चुनाव के समय आ गए, उसके बाद इनको लोग भूल जाएंगे, तो बेरोजगारी एक बड़ा भारी मसला है।
बिल्कुल ठीक बात। बेरोजगारी ये मुद्दा जो कांग्रेस समय समय पर उठाती रही है, बेरोजगारी एक मुद्दा है मध्य प्रदेश में। युवा की जो स्थिति है इस समय वो बहुत ही दयनीय है।
पटाने की कोशिश तो की जाई की गई कि स्टाइपेंड देंगे, बहुत सारे फ्रीवेज की घोषणाएं की गई।
देखिए, पटाने की घोषणा जो है समय समय पर होती है, लेकिन ये चुनावी घोषणा है, जनता सब जानती है।
राजेश, एक फ्रीवेज जैसा शब्द बना के हर चीज़ मुफ्त में दी जाएगी और स्टाइपेंड दिया जा रहा है युवाओं को भी।
देखिए, ये जो चुनावी घोषणाएँ जो होती हैं, ये जनता पर मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा असर डालती हैं। अब जिस तरीके से लाडली बहना को लेकर दोनों पार्टी ने उन्होंने अपना लाडली बहना नाम दिया और जन कांग्रेस भी नारी शक्ति के नाम पर इस योजना को लेके आई है, तो सम थोड़ा बहुत असर डाल सकती है, पर चूँकि madhyapradesh में ये योजना पहले से लागू हो सकती है तो हो सकता है कि इसका असर भारतीय जनता पार्टी की सरकार को मिले।
लाडली लक्ष्मी से लेके लाडली बहना तक इनका असर पड़ सकता है, ऐसा राजेश भाटिया जी का मानना है। लेकिन मुझे कई बार ये लगता है कि जो महिलाएँ टैक्स पेयर हैं वो भी इस बारे में सोचती होंगी और उनका विचार आता होगा कि कम से कम फ्री वाली योजनाओं में तो वोट नहीं करना चाहिए।
बिल्कुल, एक हिस्सा अब जो है इसको लेके जो है वोकल हो रहा है, वो बात कर रहा है कि टैक्स हम दे रहे हैं और जो है ये मुफ्तखोरी जो पैदा की जा रही है, इसमें पूरी पीढ़ी की पीढ़ी को जो है नाकारा बनाने की जो सरकारों के प्रयास हैं, उसमें कोई एक पार्टी की बात नहीं है, वो सब
नहीं, इसमें मैं आपको रोकूंगा। भाई हज़ार रुपये से बात हुई, kamalnath जी ने पंद्रह सौ कर दिए, अखिलेश यादव जी आए थे, उन्होंने कहा हमारी सरकार आएगी तो हम पाँच हज़ार देंगे। अखिलेश यादव जानते हैं कि उनकी सरकार madhyapradesh में कभी नहीं आएगी, लेकिन पाँच हज़ार की बात उन्होंने की, एक शगुफा छोड़ा।
ये इसीलिए तो इसको मैं चुनावी रेवड़ियाँ कहता हूँ कि जो जिसके आ, मन में आ रहा है वो बोल रहा है, उसका जमीन से कोई ताल्लुक नहीं, जैसा आपने कहा सपा का क्या है madhyapradesh में, तो इसलिए चुनाव के टाइम पे ये सब चीजें हैं और ये होती रही हैं, कोई इसमें बहुत एकदम नया नहीं है। लेकिन बड़ी बात जो बेरोजगारी वाली बात कही आपने कि जो बहुत सारी योजनाएं madhyapradesh में शुरू हुई हैं बेरोजगारी को लेके, देखिए ये योजनाएं इसलिए उनको नहीं भरमा सकती क्योंकि बेरोजगारों के साथ एक एज फैक्टर है, उनको आप दो साल बाद, वो एक साल बाद बहुत से ओवर एज हो जाएंगे, तो उनके साथ दिक्कत ये है कि उन्हें कंप्लीट पैकेज चाहिए और वो है जॉब। वो तीन हजार रुपए महीने या इस तरह की किसी स्कीम में अपने फ्यूचर को बर्बाद होते देखें और फिर वो वोट दे देंगे, ये बहुत मुश्किल बात है।
राजेश, लाडली बहना की आपने बात की कि उसका लाभ मिल सकता है, ऐसा नहीं लगता कि जो एक बड़ा वर्ग है वो टैक्स देता है, उसमें महिलाएं भी शामिल हैं, उनको कहीं कोफ्त होती होगी। कई लोगों ने मैंने देखा सवाल उठाए कि आप मनरेगा जैसी कोई स्कीम लाते, काम कराते, उसके बदले पैसा देते, कोई आपत्ति नहीं, लेकिन फ्री बांटना, शिवराज जी कह रहे हैं हम तीन हज़ार तक देंगे।
देखिए अनुराग जी, ये जो विषय है,
और इस, इसमें इसमें ये सवाल आपसे भी है कि आप टैक्स की बहुत बातें करते हैं राजेश भाई, इसलिए ये सामने आना चाहिए कि सरकारों के पास प्रबंध है इतना पैसा बांटने के लिए, वो कहाँ से लाएंगी?
देखिए ये जो विषय है अब ये राष्ट्रीय विषय हो चुका है, रेवड़ियां बांटने वाला, और सुप्रीम कोर्ट का संज्ञान भी अभी आपने देखा होगा इस संबंध में है। तो मुझे लगता है कि ये बात कहीं ना कहीं टैक्स पेयर्स के मन में चुभती है कि जिस तरीके से आपने 1200, 1500 और चुनावी घोषणा, चुनावी लुभावनापन जो आप जनता के बीच में पेश करना चाहते हैं, उसे कहीं ना कहीं चुभन तो है और धीरे धीरे ये मुखर रूप आगे बढ़ेगा और इसका जो परिणाम है वो नेगेटिव होगा।
फ्री बांटना, रेवड़िया बांटना, फोकट में देना, इसका अंत क्या है?
देखिए, अंत तो अभी नहीं है, बहुत नज़दीक नहीं है, क्योंकि इसका अंत जो है श्रीलंका हमारा पड़ोसी देश है, उसका जो हश्र हो चुका है, हम उसी लाइन पे जा रहे हैं। तो ऐसा ना हो, इस देश की जनता को सद्बुद्धि आए कि इस तरह की श्रीलंका जैसी स्थितियाँ ना आए, ताकि हमारा देश जो है वो संभला रहे।
लेकिन बड़ी बात यह है कि तकरीबन 20 साल बीजेपी का शासन मध्य प्रदेश में रहा, जिसमें से 15 महीने kamalnath सरकार कांग्रेस के निकाल दें, उसके बाद फिर आप जो बेसिक मुद्दे हैं उनकी बात नहीं करते, महिलाओं पे अत्याचार की बात नहीं करते, आप बेरोजगारी की बात नहीं करते, आप ग्रामीण शिक्षा की बात नहीं करते, आप समान शिक्षा की बात नहीं करते, आप बात करते हैं कि हम ये फ्री में देंगे, हम फ्री में देंगे। इनको कोई फिलहाल इसका मतलब दूरगामी परिणाम सबको देख रहे हैं, इसका हल क्या होगा विनय भाई कह रहे हैं कोई नज़र नहीं आता है।
देखिए, ये इस इस समय जो सबसे बड़ी स्थिति है मध्य प्रदेश में, कर्ज की स्थिति बहुत ख़राब है और तब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आप प्रबंध करेंगे कैसे। रेवड़ियाँ बांटने की घोषणाएं तो आपने कर दी है, अब कहीं ना कहीं उसको अमली जामा अगर आप पहनाएंगे तो आपका जो आर्थिक प्रबंधन है जो पहले से बिगड़ा हुआ है, इतना चार लाख करोड़ की जो बात हो रही है, तो अब आप कहाँ कैसे उसको प्रबंध करेंगे? तो निश्चित रूप से इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट तो जाएगा जब योजना पूरी नहीं होगी, जनता को उसका लाभ नहीं मिलेगा। तो ठीक है, चुनाव के हिसाब से आप कर लिया, लेकिन आगे तो नेगेटिव हो।
मैं मैं एक बड़ी बात आपको बताना चाहता हूँ। 2003 में जब चुनाव था, दिग्विजय सिंह मुख्यमंत्री हुआ करते थे और मध्य प्रदेश सरकार पर अड़तीस हजार करोड़ का लोन था, कर्ज था। अड़तीस हजार करोड़ के लोन में दिग्विजय सिंह को मिस्टर बंटा ढार साबित कर दिया गया था।
हाँ हाँ, ये बीजेपी के लिए, बीजेपी देखिए प्रोपेगेंडा में तो उसका कोई जवाब नहीं है और उसका असर 2003 से लेके आज तक आप देख सकते हैं। लेकिन अब सवाल ये है कि जब 4000 करोड़ का, 4 लाख करोड़ का जो कर्ज है वो जिन कंडीशंस पे लगातार लिया जा रहा, हर महीने जो 1000 करोड़ का कर्ज लिया जा रहा, और जो कंडीशंस हैं इन संस्थानों की जिनसे आप पैसा ले रहे हो, वो भुगतना किसको, मध्य प्रदेश की जनता को भुगतना है। तो
लेकिन लेकिन ये कानूनी यूज़ करते हैं, एक खोल का उपयोग करते हैं कि भाई हमारा जो आमदनी इतनी है, हमारा इतना बजट है, उसका हम इतना परसेंट ले सकते हैं, ये उलझा देते हैं गणित।
देखिए, वो अभी दो हजार आठ सोलह या सत्रह की बात है, शिवराज जी ने जो है वो बड़ी चालाकी उसमें की थी कि वो बजट का जो रेशियो है कर्ज लेने का, तो उन्होंने बजट ही बढ़ा दिया था। तो ये चालाकियां केवल मध्य प्रदेश में नहीं होती, देश भर की दूसरी सरकारें भी करती हैं, क्योंकि हर सरकार का बहुत बुरा हाल है। और उसकी वजह यह है कि जो केंद्र और राज्य के बीच जो आर्थिक रिश्ता है उस वो गड़बड़ हुआ है। जैसे मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं कि जब जीएसटी की बात आई थी तो जीएसटी में जो कंपनसेशन की बात केंद्र सरकार ने की थी, वो कंपनसेशन राज्य सरकारों को नहीं दिया गया। तो इस तरह की बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो राज्य सरकारों के साथ हैं। और दूसरा, ये जो मुफ्त की रेवड़ियां हैं ये भी तो वहीं से आएंगी ना।
एक आपको याद होगा कि जब kamalnath की सरकार बनी थी, उन्होंने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आप हम सब लोग वहाँ मौजूद थे, और एक बड़ी महत्वपूर्ण बात kamalnath ने कही थी कि मुझे खजाना खाली मिला है।
बिल्कुल, खजाना अब भी खाली मिलने वाला है, जो भी सरकार आएगी उसको सरकार खजाना जो है।
नहीं, शिवराज सिंह साहब मंच पे जाते हैं, वो कहते हैं मेरे पास पैसे की कोई कमी नहीं है।
देखिए, शिवराज जी कर्ज के दम पर उस चीज़ को चलाना चाहते हैं। लगातार आप देखिए पिछले छः महीने के अगर आप बात करें तो जिस तरीके से मध्य प्रदेश सरकार ने कर्ज लिया है तो उससे चीज़ें चल रही हैं। जो लाडली बहना का पैसा अगर बटा है तो बहुत सारी योजनाओं का पैसा रुका भी है, तो वो इस तरीके से उसका आर्थिक प्रबंधन कर रहे हैं। kamalnath जी को लगता है कि ये जो चीज़ है ये ठीक नहीं है, उनका जो चलाने की शैली है वो थोड़ी सी अलग शैली है। तो मुझे लगता है कि दोनों की शैली का फ़र्क है और उसी का परिणाम है कि वो सीधे मुखर होकर अपनी बात करते हैं kamalnath.
विनय द्विवेदी जी, राजेश भाटिया, हम दोनों से समझने की कोशिश कर रहे थे कि मध्य प्रदेश में पैसे का आना जाना किस तरह से हो रहा है और ये कहाँ तक पहुंचेगा। चुनाव नज़दीक है और लोकतंत्र के जो देवी देवता हैं वो मतदाता हैं। तो मुझे एक पंक्ति याद आती है कि सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। विनय जी और राजेश जी, आपका स्टूडियो में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। महासंग्राम में चर्चाओं का दौर जारी रहेगा, आप देखते रहिए dakhal news.
आप देख रहे हैं dakhal news.